और अब बात सैम पित्रोदा के बयान पर मचे सियासी घमासान की करेंगे, क्योंकि लोकसभा चुनाव की जंग दिनों दिन तीखी होती जा रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने सैम पित्रोदा के बयान को लेकर कांग्रेस पर हमला बोला।
योगी ने कहा कि कांग्रेस ने 60 साल तक लोगों को लूटा, अब जनता की संपत्ति पर उनकी नजर है। योगी ने आरोप लगाया कि कांग्रेस लोगों की संपत्तियां रोहिंग्यास को देना चाहते हैं।
कांग्रेस जिसने देश के संसाधनों को लगभग 60-65 वर्षों तक लूटा, अब उसकी नियत लोगों की, आम जनता की संपत्ति पर लगी हुई है और आम जनता की संपत्ति पर लगे होने के कारण ही अब वह इस विरासत टैक्स की बात कर रहा है और फिर इसको बांटेगा उन लोगों को जो घुसपैठिए हैं। आखिर कौन नहीं जानता कि असम के अंदर, इस देश के नॉर्थ ईस्ट में या देश के अंदर अलग-अलग भागों में जो करोड़ों की संख्या में घुसपैठी आए हैं, रोहिंग्या आए हैं, इनके पीछे तो कांग्रेस का ही वोट बैंक की पॉलिसी है। तो वह देश की कीमत पर राजनीति इन्होंने पहले से ही करते रहे हैं और विरासत टैक्स उसी का हिस्सा है। एक तरफ ये आम जनता को टैक्स लाद करके तबाह करेंगे, उनकी संपत्तियों को जबरन अपने, अ, कब्जे में लेंगे और फिर उन घुसपैठियों को उन लोगों को देंगे जो लोग जिनका भारत से कोई संबंध नहीं है।
कांग्रेस के राज में ना संपत्ति सुरक्षित, ना संतान सुरक्षित, ना सीमा और सरहद सुरक्षित और ना ही सनातन सुरक्षित। तो कांग्रेस की सरकार या कांग्रेस के राज में कौन सुरक्षित रहेगा? कोई नहीं रहेगा। इसलिए आज राहुल गांधी जी के mentor, guide, philosopher sam pitroda ji के बयान से बहुत स्पष्ट हो गया और कांग्रेस के मैनिफेस्टो में भी स्पष्ट तौर पर दिखता है कि कांग्रेस आम जनमानस की मेहनत की कमाई के पैसे को छीनना चाहती है, उनके हक छीनना चाहती है और उनकी मौत के बाद भी उनकी परिश्रम का पैसा उनकी संतान को नहीं बल्कि कांग्रेस अपनी वोट बैंक के लिए इस्तेमाल करेगी।